Namaskar Doston, aaplogon ka aapke YouTube channel MSKBM institute में स्वागत है। देखिए इस क्वेश्चन में क्या बोला है, find variance and standard deviation of following data. ये जो डेटा दिया गया है वो डिस्क्रीट डेटा है यदि हम बात करते हैं तो, क्योंकि ये टूट टूट कर लिखा हुआ है, एक्स आई है और एफ आई दिया गया है यदि हम बात करते हैं तो। और यदि आप इस क्वेश्चन को देखेंगे तो आपका प्रीवियस ईयर जो पॉलिटेक्निक है इंजीनियरिंग मैथ्स जो सेकेंड सेमेस्टर में उसमें पूछा गया है, 2022 का क्वेश्चन है, एक बार चेक कीजिएगा आप। तो आप यहाँ पे देखिएगा आपका एक्स आई दिया हुआ है और एफ आई दिया हुआ है और variance और Standard Deviation पूछा गया है। तो इस तरह के सवाल को हम लोग किस तरह से हल करते हैं, यहाँ पे देखिएगा। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, एक्स आई लिख लेते हैं और एफ आई लिख लेते हैं। क्या करते हैं, एक्स आई और एफ आई जो था उसे हम लोग लिख लेते हैं। यहाँ पे सबसे पहले मीन का ज़रूरत पड़ेगा हम लोगों को, तो एक्स आई एफ आई जो दिया हुआ था लिख दिए। मीन निकालने के लिए हम लोग को पता है F I X I divided by summation of F I चाहिए होता है। तो पहले हम क्या पुट कर निकालेंगे, एफ आई एक्स आई निकालेंगे, ठीक है। तो एफ आई एक्स आई निकालेंगे तो यहाँ पे टेन इंटू थ्री हो जाएगा thirty, two fifteen into two हो जाएगा थर्टी, एटीन इंटू फाइव हो जाएगा नाइन्टी। तो उस तरह करके हम लोग यहाँ पर लिखेंगे। इसका समेशन है थ्री सिक्सटी, इसको डिवाइड करेंगे यदि हम बात करते हैं तो ट्वेंटी से, तो कितना आ गया, एटीन आ गया, ठीक है। अब हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे यदि हम बात करते हैं तो variance ऑफ एक्स का जो फार्मूला होता है हम लोग के पास वो होता है summation of F I into X I minus X bar का होल स्क्वायर। एक्स बार क्या है यहाँ पे, मीन है, उसका square divided by N. N जो है वो बेसिकली क्या है, समेशन ऑफ एफ आई है। तो ये निकालना है सबसे पहले X I minus X bar का होल स्क्वायर। तो पहले X I minus X bar निकालते हैं। तो एक्स बार मतलब मीन जो है वो कितना आ चुका है, एटीन आ चुका है इस केस में। देखिए अब इसको घटाना किसे, एक्स आई में से। तो एक्स आई यहाँ पर कितना है, दस, तो दस माइनस अठारह करेंगे तो कितना आएगा, दस माइनस अठारह करेंगे तो कितना आएगा, माइनस आठ आएगा। यहाँ पे पंद्रह माइनस अठारह करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ कितना है पंद्रह, तो पंद्रह माइनस अठारह करना पड़ेगा तो कितना आएगा, माइनस तीन। इस तरह करके करेंगे हम लोग, अठारह माइनस अठारह तो जीरो, बीस माइनस अठारह तो दो, पच्चीस माइनस अठारह तो सात आ जाएगा। अब इसका स्क्वायर करना है, X I minus X bar जो है उसका स्क्वायर, तो माइनस आठ का square sixty four, minus three का स्क्वायर कितना हो जाएगा नाइन, जीरो का स्क्वायर जीरो, टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा फोर, और सेवन का स्क्वायर कितना हो जाएगा फोर्टी नाइन। अब जो आया इसको किससे मल्टीप्लाई करना है, एफ आई से मल्टीप्लाई करना है। तो एफ आई कहाँ था, यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पे सिक्सटी फोर है, ध्यान दीजिएगा यहाँ जो है मैं कलर यहाँ पे चेंज कर देते हैं ग्रीन कलर। तो ध्यान में रखना जो सिक्सटी फोर है इसको मल्टीप्लाई करना है थ्री से, तो वन नाइन्टी टू आएगा। यहाँ नाइन है, इसको मल्टीप्लाई करना है टू से, तो एटीन आएगा। यहाँ जीरो है, इंटू करना है फाइव से, तो जीरो आएगा। Four into five, four into eight करेंगे तो थर्टी टू आ जाएगा।
फिर यहाँ फोर्टी नाइन है, फोर्टी नाइन इंटू टू करेंगे तो नाइन्टी एट आ जाएगा। अब इसका समेशन चाहिए हमको फार्मूला में, तो इसका समेशन मतलब सबको ऐड कर लेंगे, तो सबको ऐड करेंगे तो कितना आ गया यहाँ पर थ्री फोर्टी। अब फार्मूला में क्या था, three forty divided by N मतलब समेशन ऑफ एफ आई, तो समेशन ऑफ एफ आई किया ट्वेंटी तो कितना आ गया सेवनटीन आ गया। अब Standard Deviation भी बोला निकालने, देखिए Variance ऑफ एक्स हो चुका है सेवनटीन आ चुका है। Standard Deviation की यदि हम बात करते हैं तो plus of under root of variance होगा, तो plus of under root of variance यदि होगा तो रूट में सेवनटीन और सेवनटीन का स्क्वायर रूट कितना होगा फोर पॉइंट वन टू। ठीक है, आप लोग का इंजीनियरिंग कैलकुलेटर अलाउ है, मतलब साइंटिफिक कैलकुलेटर जो है वो अलाउ है, तो आप आराम से लेके जा सकते हैं। कैलकुलेशन का वैसा कोई दिक्कत है नहीं, कैलकुलेटर का यूज करके आप कैलकुलेशन को आसानी से कर सकते हैं। बेसिक बात यह है कि आपको फार्मूला याद रखना है। ठीक है, बेसिक बात क्या है कि आपको फार्मूला याद रखना है Variance का और Standard Deviation का। ये कब निकाले हैं, जब आपका डिस्क्रीट डेटा दिया हुआ होगा तब। ठीक है, इसी तरह का क्वेश्चन एक पूछा गया है आपके पास, जब ग्रुप डेटा दिया गया है, आपके पास क्लास इंटरवल दिया गया है। इस क्वेश्चन को हम डिस्कस करेंगे अगले वीडियो में, आप बने रहिएगा इस वीडियो में। ठीक है, इस वीडियो में इतना ही, हम लोग फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए।